जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 19 नवंबर और 20 नवंबर के कन्या राशिफल के बारे में। कन्या राशि के लोगों के लिए नवंबर माह के ये दो दिन कैसे रहेंगे? तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि इन दो दिनों में कौन सी तिथि, नक्षत्र, योग और चंद्रमा की स्थिति आपके लिए कैसे योग बना रही है। और उन्हीं नक्षत्र के आधार पर हम आपकी शिक्षा के बारे में, व्यापार के बारे में, करियर के बारे में, प्रेम संबंध, वैवाहिक जीवन, सभी के बारे में विस्तार से बात करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। 19 नवंबर की बात करें तो 19 नवंबर कृष्ण पक्ष की सप्तमी तिथि है, जो कि साढ़े तीन बजे तक है। उसके बाद अष्टमी शुरू हो जाएगी। इस दिन अश्लेषा नक्षत्र रहेगा और ब्रह्म नाम का योग बन रहा है। ये मंगलवार का दिन है और चंद्रमा साढ़े नौ बजे तक कर्क राशि में रहेंगे, उसके बाद सिंह राशि में प्रवेश करेंगे। सूर्य वृश्चिक राशि में है, जिसका विशाखा नक्षत्र है। अब 20 नवंबर की बात करें तो 20 नवंबर कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि है। इस दिन मघा नक्षत्र रहेगा और इंद्र नाम का योग बन रहा है। ये बुधवार का दिन है। चंद्रमा सिंह राशि में है, सूर्य वृश्चिक राशि में है और विशाखा नक्षत्र से निकलकर अनुराधा नक्षत्र में सूर्य प्रवेश कर चुके हैं। अब इन्हीं ग्रह नक्षत्रों के आधार पर हम जानेंगे कि ये दिन आपके लिए दोनों दिन कैसे रहने वाले हैं। सबसे पहले 19 नवंबर की यदि हम बात करें तो 19 नवंबर को काल भैरव जयंती है। काल भैरव भगवान शंकर के ही अंश हैं, भगवान शंकर के ही अवतार माने जाते हैं, जो कि 19 नवंबर को इनकी अष्टमी है, जिस दिन इनकी जयंती मनाई जाती है। तो इस दिन के बारे में जो आपको उपाय करने हैं और पूजा किस तरह करनी है, ये हम आपको वीडियो के अंत में बताएंगे। सबसे पहले हम जान लेते हैं दो दिनों के राशिफल के बारे में। तो इस समय जो चंद्रमा की स्थिति होगी वो आपके ग्यारहवें और बारहवें भाव में होगी, यानी 19 नवंबर को आपके ग्यारहवें भाव में चंद्रमा होंगे और 20 नवंबर को आपके बारहवें भाव यानी व्यय भाव में चंद्रमा प्रवेश कर जाएंगे। तो जो व्यय भाव होता है वो आपके खर्चे अधिक कराता है, लेकिन इस समय नक्षत्रों में भी परिवर्तन हो रहा है और कुछ शुभ योग भी बन रहे हैं जिनका असर आपके जीवन पर देखने को मिलेगा। इस समय आप अपनी ज़िंदगी के विषय में कुछ रीतिबद्ध हो जाएंगे। आप इस बारे में सोचेंगे कि आपको ज़िंदगी से क्या चाहिए और इस वजह से आप कुछ उलझे हुए खुद को महसूस कर सकते हैं, यानी आप जब सोचते हैं तो काफ़ी उलझापन आप का महसूस करते हैं। लेकिन आप इन सारी बातों को छोड़कर अपने लक्ष्य की तरफ ध्यान दें, अपने काम पर ध्यान केंद्रित करें। काम नहीं है तो उसे ढूंढने का प्रयास करें। अच्छा होगा कि आप अपनी ज़िंदगी से जुड़े हर पहलू पर ध्यान दें और जैसे ही कोई अवसर मिलता है तो उस अवसर को हाथ से ना जाने दें। काम करने के लिए बहुत काम होता है, तो व्यर्थ में अपनी जो समय है उसे बर्बाद आप बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि आगे जाकर आपको अपने धन संचय करने के बारे में ज़रूर सोचना चाहिए। अभी से आपको अपने धन संचय करने के बारे में सोचना चाहिए। आज का दिन आपको कोई प्रशंसा दिला सकता है, आपके मान सम्मान में बढ़ोतरी करा सकता है, यानी आज आपको इज्जत और प्रशंसा दोनों ही मिल सकती है। आज आप अपने साथी और आ, के साथ बेहद अच्छा प्रदर्शन करेंगे और इसके लिए आप की जो सोच होगी वो सकारात्मक होगी। बेहद आशावादी आज आप रहेंगे, यानी विचारों की भरमार आज आपके हो, लिए होगी। किसी भी कार्य को करेंगे तो उसके लिए आप पॉजिटिव रहेंगे, पूरा करने की तरफ ध्यान देंगे। आपकी औरों को मदद करने की इच्छा का ये फल हो सकता है। आप दूसरों की अगर मदद करने को हमेशा जो तैयार रहते हैं, तो इसी तरह से आपको अच्छे काम करते रहना है। अच्छे काम करने से अच्छे रिजल्ट्स भी मिलते हैं। कोई परेशानी हो तो निराश बिल्कुल नहीं होना है। जो आपका कुछ नुकसान हुआ है तो उसकी भरपाई भी आप जल्दी ही कर लेंगे और आ, कुछ ऐसे आर्थिक मामले भी आपके लिए आएंगे जिन्हें आप बिल्कुल नहीं टाल पाएंगे। कुछ खर्चे का योग भी आपके लिए बना हुआ है, क्योंकि चंद्रमा आपके व्यय भाव में बैठे हुए हैं। इसीलिए इस समय निवेश करते समय आपको पुराने तरीकों पर जो है कायम रहना होगा। ये दौर आसानी से गुजर जाएगा और इस दौर को गुजरते ही आपके जो खर्चे हैं वो भी बंद हो जाएंगे। साथ ही आपके लिए निवेश का योग भी बना हुआ है, तो हो सकता है कि आप निवेश करने के बारे में सोच रहे हो। कहीं छोटा इन्वेस्टमेंट ही सही, लेकिन आप निवेश करने के बारे में इस समय सोच सकते हैं। इस समय जो आपकी योजनाएं हैं वो आ, कुछ पूरी हो पाएंगी और कुछ को करने में आपके लिए समय लगेगा। तो ये समय है जब आप अपनी चीज़ों के पक्ष में बात कर सकते हैं और ये अच्छा मौका है अपनी सारी चीज़ों को आपको समझने का और उन पर अमल करने का। इस समय आप अपने विरोधियों के मुकाबले सक्षम होंगे, विरोधियों पर हावी हो सकते हैं। आपकी रचनात्मकता और आपका दृष्टिकोण आपकी रणनीतियों में बदलाव कर सकता है। इस समय आपको अपने साथियों का पूर्ण सहयोग मिलेगा, जिससे आपको आनंद होगा और इसमें किसी बड़े व्यक्ति की सलाह आपके बेहद काम आ सकती है। तो अगर कोई व्यक्ति आपको सलाह देता है तो उसे आप ध्यानपूर्वक सुने और उस पर अमल करने की कोशिश आप करें। हालांकि इन दिनों में आपके लिए भौतिक सुख सुविधाओं की प्राप्ति भी होगी। खरीदारी के योग बन रहे हैं क्योंकि वैभव में चंद्रमा बैठे हैं, तो इस समय आप कुछ आभूषण, कुछ वस्त्र, किसी भी चीज़ की खरीदारी ज़रूर कर सकते हैं। हो सकता है किसी शादी विवाह की तैयारी के लिए आपको खरीदारी करनी पड़े, तो ये व्यय का भाव है, खरीदारी हो सकती है। इस समय धार्मिक कार्यक्रम की तरफ भी आपका रुझान बढ़ेगा। किसी मंदिर में आप दर्शन करने जा सकते हैं, लेकिन आर्थिक स्थिति ठीक रहेगी, बहुत अधिक परेशानी नहीं आएगी। आय के स्रोत आपके लिए निकलेंगे। आप आय के साधन इस समय खोज पाएंगे। कुछ लोगों से संपर्क करके, बात करके आपको कुछ ऐसे नए आइडियाज़ मिल सकते हैं या कुछ ऐसे नए प्लेटफॉर्म मिल सकते हैं जहां से आप अच्छा कमा सकते हैं।
जो आपके काम अटके हुए थे उनमें से काफ़ी काम आप पूरे कर पाएंगे इन दो दिनों में। जो अविवाहित लोग हैं उनके लिए विवाह के प्रस्ताव आने के योग बने हुए हैं और प्रेम संबंध भी इस समय अच्छे रहेंगे। इस समय आप अपने जीवन साथी को कोई तोहफा ज़रूर प्राप्त प्रदान करें। इससे आपका जो पारिवारिक जीवन है, जो आपके संबंध है, वो बहुत अच्छे रहेंगे। किसी पुराने दोस्त से मुलाकात इस समय हो सकती है जिससे आपको लाभ होगा। यदि आप किसी साझेदारी में या किसी पार्टनरशिप में बिजनेस करते हैं तो आपको अच्छी तरक्की यहाँ देखने को मिल सकती है, कोई लाभ की प्राप्ति आपको मिल सकती है। प्रेम संबंध की बात करें तो आज आप देखेंगे कि खुद को प्रेम से सरोवर पाएंगे, यानी प्रेम से भरपूर रहेंगे और मन चाहे जीवन साथी का साथ भी प्राप्त हो सकता है। ऐसे योग भी बने हुए हैं, शादी का योग बना हुआ है। आप महसूस करेंगे कि बिना शर्तों के आप अपने साथी का सहयोग मिल रहा है। ये आपका आपसी रिश्ता और प्रेम आपके जीवन को भरपूर मिठास देगा और आज के इस आत्मीयतापूर्ण संबंध से आप बहुत ही संतुष्टि खुद को प्राप्त करेंगे। यानी आज का दिन जो है वो आपको संतुष्ट रहने का दिन है। आप अपनी पारिवारिक जीवन से भी संतुष्ट रहेंगे और अपने व्यापारिक जीवन से भी संतुष्ट आप रहेंगे। तो ऐसा समय कम ही होता है कि जब आपको संतुष्टि मिलती है किसी कार्य को लेकर, तो इस समय का लाभ उठाएं और खुश रहने का पूरा पूरा प्रयास भी करें और खुश भी रहें। स्वास्थ्य की दृष्टि से देखा जाए तो स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छा दिन है। आज आप कोई भी शारीरिक कार्य कर सकते हैं जिसे करने में आपको अच्छा भी लगेगा और आप खुद को स्वस्थ भी महसूस करेंगे। आज का दिन आज पूरे आप ऊर्जा से भरे रहेंगे और ये ऊर्जा आपके कार्यों की तरफ आपका रुझान बढ़ाएगी। जीवन साथी के साथ अच्छा समय बिताएंगे। विद्यार्थियों की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज का समय सामान्य बना रहेगा। विद्यार्थी आज घर परिवार पर भी ध्यान देंगे, एंजॉय करेंगे और साथ ही अपने अध्ययन पर भी रुचि लेंगे। तो ये जो दिन है ये आपके लिए खास दिन कहा जा सकते हैं, क्योंकि इन दोनों ही दिनों में आपके लिए स्थितियां जो हैं वो ठीक-ठाक बनी हुई हैं। बस खर्चे थोड़े ज़्यादा हो सकते हैं जिनकी वजह से थोड़ी मानसिक परेशानी हो सकती है, वरना ये दोनों दिन आपके लिए बहुत ही बेहतर दिन रहने वाले हैं। अब हम बात करते हैं काल भैरव पूजा के बारे में और इस दिन क्या आप उपाय कर सकते हैं जो आपके लिए अच्छे रहें। तो दोस्तों, ये जो काल भैरव अष्टमी है ये अष्टमी तिथि को मनाई जाती है और जैसा कि मैंने बताया ये भगवान शंकर के ही अंश हैं। तो इस दिन आप पूजा अर्चना करें, इससे कई तरह के कष्टों का निवारण होता है और पुण्य फल की प्राप्ति होती है। दोस्तों, जब भी कोई ऐसा मौका मिले, ऐसे कोई दिन आता है तो उस दिन आप उपाय ज़रूर किया करें और पूजा किया करें, क्योंकि ये जो उपाय होते हैं और ये जो पूजा होती है ये बहुत खास होती है, जो आपके जीवन में जो परेशानियां आ रही होती हैं उनको ख़त्म करती है। तो इस दिन आप अगर किसी गरीब को काली उड़द दान कर दें तो बेहद अच्छा होगा। काली साबुत उड़द ये आपको दान करनी है तो आप बहुत अच्छा ये आपके लिए रहेगा। इसके अलावा आप पूजा में अक्षत, चंदन, काले तिल, काली उड़द, काला कपड़ा, इससे आप विधि पूर्वक भैरव की पूजा करें और नीले पुष्प उनको अर्पित करें। इस दिन आप भैरव बाबा को अगर ये नहीं कर सकते तो पांच नींबू ज़रूर चढ़ाएं और अपनी कामनाओं की पूर्ति के लिए प्रार्थना करें, तो आपकी कामनाएं पूरी होंगी और साथ ही भगवान भैरव का आशीर्वाद मिलेगा। तो दोस्तों ये था 19 और 20 का कन्या राशिफल। अगली वीडियो में मिलेंगे अगले दो दिन के राशिफल के साथ। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।